आप देख रहें, नमबर बन सुप्राव, जरता मागे जवार अब अगर इटिहास के पन्ने पल्टे और रमन राज की बात करें, तो उसमें भी दुर्ग जिले में सैक्रव गायों की मौत हुई थी, जिस पर जंकर राज्यी थी, इस दोरान विपक्स में कांग्रेश थी, वही अब जब बड़ी संख्या में गायों की मौत हुई है, तो इ मौत हुई थी, जहां उप्चिनाव के पहले विपक्स में बैठी कांग्रेश को एक के बाद एक जट्के लग चुते हैं, साथ ही कहा ये भी जा रहा है कि आगे चलतर पार्टी नेताओं के भी, खासकर जो युवा दिद्द्द नेता हैं, उनमें भीतना राज की बढ़ सक दरसल बद्द्द प्रदेश कांग्रेश अप पूरी तरह से नाथ में हो गजा है, प्रदेश कांग्रेश के मेंटी की कमान हो ये विधान सभा में नेका प्रत्पस्ट का पड़ ये फिर मुक्षपंधी पड़ का चेहरा, सब ले एक ही नाम है और वह है कमर्नाथ, भूए जब प्रदेश का अंग्रेश के युवा नेतित पर भी नाथ परिवार का कब्जा होता है। ये जानने के भी हम कोसिश करेंगे लेकिन सुर्वा च्छति गरते साथ करते हैं जहां कसोटी पर काम भी होता है। लेकिन बीजेपी ने इसे अपने लिए मुद्दबना दिया। पूर मुख्यंती रमान सिंग में कहा है कि राज सरकार की रोका च्छेका और गोधन योजना का ये हर्ष्ट है। बोठान में ना पानी है और ना हिचारे की वेवस्ता है। पतास से जादा गायों को एक कमरे में रोका च्छेका के तहट लाकर भूखे प्यासे रख दिया था। बिलाशपुर के पतास गायों की मौत इसका मपिज़ा है। फैर पतास गायों की मौत गुनाहदार कौन है इस पर चबता सुन करें। चले इसके तहरे देख लेके रिपोर्ट। बिलाशपुर सिले के प्रगतपुर विकास खंड मेड़ पार में हुई पच्छास गायों की मौत पर च्छत्युजगर की सियासत गर्में। प्रदेश के पूरु मुख्यमंती डॉक्तर रमान सिंग ने गायों की मौत पर सरकार पर सीधे हमला बुला है। दरसल रमान सिंग् ने गायों की मौत के लिए राजस सरकार को जिम्मिदार बताती हुए कहा है कि दम घूटने से पच्छास गायों की मौत हुई है। रमान सिंग् ने आरोप लगया है कि सरकार की गौठान, रोका शेका योजना सब काघजों में शल रही है। जमीन पर इन योजनाओं का कोई क्रियान बन नहीं हो रहा सरकार केवल योजना के नाम पर वाहवाही बटोर रही है पूरी मुख्यमंत्री ने ये भी कहा है कि प्रदेश में गौठान की विवस्था पूरी तरह से धस्त हो चुकी है इधर मुख्यमंत्री भूपेश बखिल ने कहा है कि गायों की मौठ दुरुभागी जनक है मामले में कलेक्टर और अधिकारियों को जाश की आदेश किये गए है जाश की जाएगी महीं रमन सिंग पर निशना सात्ते हुए सियन भूपेश बखिल ने कहा है कि बीजेबी से अपने कारेकाल में हुई गायों की मौठ से ना जोड़े दौनों मामले बहुत अलग है यह पचास गायों की मौठ जिस प्रकार से हुई है निशित रूप से इस पे प्रशासन को सरकार को कठोर कारवाई करने चाहिए काउठान की वेस्थप पूरी दिके से प्रजेस में धस्त होगी है नरौवा गरौवा गुरौवा बारी कागज में बहुत अच्छा दिख रहा है पर धरातल पर नहीं है वो परिश्टी अलग थी और आज की परिश्टी अलग थी है वो गौसाला जिसको अंदान दिया गयाता है हाँ उनकी मिलिश्टी लिए है अदिहां एक जिती साथ पांचिया सची ये दुनों बिल के एकी कमरे में बेड़ दी तारे जानवर को और इसके कारण से इसली बनी है सियासत कब किस करवट बैठ जाए इसका अनुमान लगाना बेहत मुश्किल होता है कल तक जिन मुत्वपर विपक्ष में रहते हुए कॉंग्रेस ने तदकारिन बीजेपी सरकार को खेरा था आज उन्हीं मुत्वपर बीजेपी कॉंग्रेस पर हमलावर है अब देखते हैं कि 66 गड में गयों की मौत पर शुरू हुई सियासत में कौन किस पर भारी रहता है स्वराज एक्स्प्रेस के लिए राइपुर से आशी इश्टिवारी की रिफो कि 66 गड में गोटान, भोका छेका और गोधन्या योजना के पापजूद बड़ी संचा में गयों की मौत तैसे हो गए क्या इश्टिवारी की लापरवाही के चलते सरकारी योजना इस सफल नहीं हो पा रही है या फिर कारण कोई खोड है चले इस सवालों का जवाब जाने के लिए खर्शा सूर करते हैं जिसके हमारे साथ राइपर से जुड़ गए हैं कांगर्स वेक्ता घिंट श्याम राजू तिवारी जी है तिवारी जी आपका बहस स्वागत है बिजी प्रस्ता के दार गुपता जी है बिजी प्रस्ता के लिए जी प्रस्ता के लिए जाना चाहेंगे वास्तरिक्ता क्या है और क्यों ये घटन खटी जी जानकारी मिली है उसके मताबिक मेड़ पार गाओं है तकषटपूर विकास्खन बिलासपूर जीले में है वहाँ पर जो है पचास गायों को पुराना पंचायद भवन था वहाँ पर बहुत एक छोटे से कमरे में ठूस ठूस कर रखा गया था और वहाँ पर दम घुटने से मौत हुई है ये जानकारी जो है मीडिया रिपोर्ट्स में भी और लोग जो है वो चाहते हैं कि जो पचू है वो खेतों बिना जाएं इसलिए सबको एक जगा एक अठा करके रखना है इसी के तहट वहाँ पर जो है गाओं वालों की एक मीटिंग हुई थी और इस मीटिंग में ये तैह हुआ था कि जो अवारा पचू घुमते सडकों पर या खेतों में जाते हैं उनको एक जगा पर रखा जा और इसी के तहट जरुवत से जादा एक छोटे से जगा में जरुवत से जानवरों को ठूज ठूज कर भरा गया था और यही करण थी कि सफोग वस्केशन के चलते हैं उनके मिरत्य हुई है और बाद में ये मामला जब प्रकास में है तो आनन फानन में प्रथम द्रिस्ट्या वुजगाओं के सरपंच और सचीव को दोसी पाया गया और दोनों के खिलाब फायार दर्ज करने के निर्देश दिये गए इसके लाब बिलासपूर कलेक्टर ने तीन सदस्की एक कमेटी बनाई है और ये कमेटी तीन दिम के भीतर जाज रिपोर्ट प्रस्तूत करेगी कि पूरे मामले में कहां कहां पे किस किस इस तर पे गरबड़ी हुई है और कोन इसमें दोसी था फायार सर्पन तो सच्छी उपर भले कर दिया जाए लेकिन रोका छोका रोक भी लिया गया और छेक भी दिया गया और छेका ऐसा कि वो उपर ही चलेगा हमेशा के लिए तिवारी जी ये वक्त है कल वक्त आपके साथ था आज वक्त उनके साथ है ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि दुर्ग का मामला जब हुआ था तब आप लोगे बढ़ हो हला मचाय था खुनाओ का समय भी आगया था तो निश्चित तोर पर मुद्दा आपके साथ था आज मुद्दा उनके साथ है इसकी जिम्मेबारी सरपांच और सचीव पर नहीं लादी जा सकी इसकी जिम्मेबारी निश्चित तोर पर आपकी योजना जिस तरह से लागू हो गई उस पर आती है क्या कहेंगे तिवारी जी देखें तिपाटी जी निश्चित तोर पर गायों की मौत कीनी परिस्तितियों में हुई है ये एक दुखत भी से है और निश्चित यह नहीं होना चाहिए था लेकिन जो हुआ है उसके लिए कहीं नहीं सरकार ने जिम्मेदारों के उपर करवाही भी की है और इसके जांच के भी आदिश दिये हैं जो एक लोगतांत्री करूप से चुनिवी सरकार की जो पत्रम दिस्टिया निर्णे होते हैं उस निर्णे को सरकार ने लिया है लेकिन मैं इस बात को बड़ी इमानदारी से कह सकता हूँ कि दुर्ग की घटना हो या बेमे नहीं दिया गया उनके खाल चमडी और हड्डियों को बेचने के लिए जिस प्रकार से उन्हें मारा गया उस घटना से इस घटना को जोड़ना मैंनी समस्ता की उचित होगा लेकिन मौत किजी भी परिस्टितियों में हुई दोशी जो भी होगा वो बकसा नहीं जाएगा य प्यारी जी घटना से जोड़ना उचित क्यों नहीं होगा आप विज्वल देख रहे हैं एक कमरे में जहां गाय आ नहीं सकती थी उतनी मात्रा में जहां दस से बारा गाय आ सकती हुआ पचास गायों को ठूस दिया जाता है और आप अपनी योजना चला रहे हैं गुठान योजना है घरवा घरवा योजना है रोका छोका योजना है तो मिस्शी तोर पर फेलवर तो है सरकार का कहिन गी आपने यिए इजना बहुत अच्ली बनाई मान स्वागत करता हूँ लेकिन ऐस योजना कौ पहनाने की जिमेवारी जिन्नों के पास है। आपикомती जी औनों घ एक परिस्थितियां कुछ कहती हैं और एक कि परिस्थित को निर्मित किया जाता है। ये जो 15 वर्षों में भारती जन्ता पार्टी के सरकार में, डॉक्टर रमन सीजी के सरकार में, हमने भी देखा है, आपने भी देखा है, आपके इसी टीवी चैनल पर, मैं उस विशह पर अनेको बार डिवेट पर बैठा हूँ, इस दोनों भी परिस्तितियां अलग है, ठीक ह किनी भी परिस्तितियों में मौत हुई है, उसे सही नहीं ठैराया जा सकता, मैं इस बात को स्विकार करता हूँ, लेकिन चूनी हुई सरकार, जिम्मेदार सरकार की ये जिम्मेदारी बनती है, कि ऐसे लोग जो इसमें किसी भी कारणों से, अपनी गल्तियों के चलते इन गा जब भाजपा गव माता की मौत पर आउसरवादी की ये जो राजनीती करना चाहती है, जिस प्रकार के बोल भारती जन्ता पार्टी के नेताओं के माध्यम से मीडिया पर दिखाई पड़ रहे हैं, ये साब तोर पर कहा जा सकता है, कि जो गव माता उनके लिए राजनीती क का विशय होती थी, आज वो कहीं न कहीं ऑसरवादी का भी विशय हो चला है, मैं तो पूछना चाहता हूँ डॉक्टर रमन सीची के, आपके तीवी चैनल के माध्यम से, पंदरा वर्सों में जिस प्रकार से गव माता की हत्याएं प्रदेश में हुआ, उसका जवाब कौन उसके जवाब देने के लिए आपके पास क्या तत्य हैं, उनके पास कोई तत्य नहीं, क्योंकि सीधे भारती जनता पार्टी से जुड़े हुए लोगों ने गव माता की हत्याएं की अपने आर्थिक लाप के लिए, तिवारे जी, फिलहाल तो अभी मुद्दा आपके है, उनकी हत्य ठीक है, उन्होंने जवाब दिया, नहीं दिया, वो होगे बाहर, तिपाटी जी, आउसर ने इन चौथाई पास के लिए योजना बनाई, आपने गोवर खरिदने जैसे की बात कही योजना बनाई, इसलिए आपके सवाल खड़े कर रहे हुए नहीं, आप सवाल खड़े करें, यह आपका अधिकार भी है, और टीवी चैनल की यह जिम्मेदारी भी है, मैं इस बात को सिकार करता हूँ, तिर पाटी जी, और उसी के तहक ही मैं आपको जवाब भी दे रहा हूँ, यह चुनीवी सरकार की जो जिम्मेदारी होती है, घटन गटना किसी दल से या किसी सरकार से जुड़ी नहीं होती, घटना परिस्थितियों से होती है, लेकिन एक घटना नीती और नियती के साथ की जाती हो, जान बुचकर की जाती हो, तो सवाल पैदा होते हैं, जो दुर्ग में हुआ, जो बेमे तरह में हुआ, वो जान बुचक कि गई घटना थी अपने आर्थिक लावों को साधने के लिए जिस प्रकार से भाजपा के कार करता हूं ने और सबसे बड़ी बात हमने लगाता और देखा है 15 वर्सों में रमान सी की सरकार ने भाजपा से जुड़े वे कारकारता हूं ने गौव सेया के नाम पर अनुदान क करके आवसरवादी राजपा करें बहुमाता को राजपा का हिस्सा बना रहें यह तो भारती जनता पाइटी की सोच है चली तराजीटी से पूछ लेते हैं राजपार ही सब कुछ होता है आपको और मिला आपने तीन चौथाई बहुमत से सरकार बनी उनको और मिला तो उन् का उत्तर आएगा तो मुझे बहतर लगेगा राजी तियारी की भी संतुष हो जाएगी। जिसका इजिक्र कर रहे हैं जब भारती जन्ता पार्टी का साशन था तो वो कोई व्यक्ति हो व्यक्ति थे जो एक गोशाला चलाते थे और वहाँ पर उन्होंने जो भी क्रिप्ट गैर कानूनी किया उसके लिए उनके उपर धारा लगी उन्हें जेल हुई और उनके उपर जो चल रहा है परंतु जब सरकारी छेत्रों में जब सरकार गाये के उपर फोकस करके और नर्वा गर्वा गुर्वा बारी से लेकर गोधन योजना गोबर खरिद्ने की योजना से लेकर गोठान की योजना से लेकर रोका छेका ये चार योजना है जो बता रहा हूं ये सर योजनाओं को लेकर धरातल तक जाएंगे अब देखिए ये एक घटना और मैं कहूंगा बड़ी दुखत घटना ये कितनी सारी चीजों की पोल खोल रही है कॉंग्रेस पार्टी के प्रवक्ता मिरे मित्र गंशाम अगर इस बात को समझते तो सहाथ सरकार तक संदेश जाता कि एक रोका छेका योजना आपने बनाई कि गायों को रोका जाएगा और रोका छेका करके उन्हें कहीं छेक के रखा जाएगा तो वो गोठान आपने कहा कि हमने 25,000 गोठान बनाए हैं तो आपके पास क्या वो गोठान में रोका चेका रखने के टेट जगा नहीं थी? क्या वो गोठान आपके खराब है? जैसे बाजपा के लोग इसमें जो घुरुवा है नरुवा है और गरुवा है यह तो गरुवा तो गाई है ना जानवर ही है इसको कहा रख नहीं क्या विवस्ता आप किये तो यह आपकी एक साल पुरानी योजना है एक साल में भी आप इस योजना को यहां तक नहीं पूंचा पाए और सिर्फ सर्प मैं गोठान काया वहाँ था जब आई से पचीस हजार गोठानों की द्राब करते हैं तो वो तकत पुड़ के छेतर मेना पार करते हैं पिदार जी आवाज समय पड़ रहे हैं आपको मैं जो कह रहा हूं कि जो रोका छेका आपने काग्जियों में बनाया उसके इंप्लिमेंटेशन के लिए आपने क्या किया था आज भी आप देखें तो कहीं पर भी रोड में आपको गाय भूमती नजर चली आएगी किसी जाओं में चले जाए आप तो रोका छेका पेल है और जा रोका छेका किया वहां गायों को माय डाला तो आकिर यह सरकार जो नियम योजना बना रही है वो एक दुसरे से जुड़ी हुई है और जब एक योजना पेल मतलब उसकी पहले की चमरे में और 70 जाज जाज गोम आता है शरिप स्वास नहीं मिली चारा पानी की बात तो अब नहीं करते हैं दुख होता है आत्मा दुखती है इस बात को लेकर हाँ और पानी के कारण अगर गोम आता है कि मृत्ति हो गई और भी सरकारी जगा में और बारं बार वो दुर्ग जोड़ जोड़ के ऐसे अपरादों का जगन्य अपरादों का दर्भ कम करना चाहते हैं यह लोग आखिर चिदार जी आपने कहा कि नियती और नीत इस पे आप लोगों के फर्क है एक दूसरा आपने कहा कि आज भी सरकों में आवारा पसु घूंगते नगर आ जाएंगे यह क जैने कहा को तर निए नेके कहा कि smart कर पाना उनके लिए जगह मकर्रर करना उनके लिए चारा पाली की वास्तर करना बहुत कथिनन इसलिए आपने यह डरी यह का मंही लिया पंदे सालो तक नहीं देखिए ऐसा नहीं है कि हमने कठीन काम नहीं लिया और वो कठीन काम को लेकर चल रहे हैं कठीन काम को कर रहे हैं मतलब गोमाताओं को मार डाले गोठान योजना इनों ने शुरू की तो क्या वहां रोका छेका मैं गायों को नहीं रख सकते मनला गोठान योजना भी फेल है गोठान कहीं नहीं है इसका जवाब देगा कौन कमजोर योजना अच्छी योजना बड़ी योजना भई लागू तो आप ने किया ना अबारे समय 15 वर्षों में इनके पास जुरूग और बेमेतरा वो भी एक प्राइवेट व्यक्ति कोई व्यक्ति चला रहा था उस सरस्ता को उसने अफराद किया और उसके लिए दंडिस किया गया उसके खिलाब उसे बचाया नहीं गया उसके उपर सारे कानूनी प्रावदान कर रहा है। इस पर केस दर्ज हो गया है, तीन दिन में रिपोर्ट आएगी, क्या आप चाहते हैं कि उपर तक, अधिकारियों पर केस दर्ज हो, उपर तक का मतलब क्या हुआ, कलेक्टर और डिप्टी कलेक्टर, SDM इन पर भी केस दर्ज हो? देखिए, सारे लोग जानते हैं कि ये विवस्ता में आमूल, चूल, बहुत सारी कमिया है, खाली कार्जों में सरकार, जनता को लुभाने के लिए, ग्रामिंट शेतरों को लुभाने के लिए, ऐसी योजनाय ला रही है, और इन योजनाओं से लाब तो दूर की बात है, और स परीधा नुकसान हो रहा है पशुधन का, ये गोबर खरीदने की बात कर रहे हैं, और गायों को मार रहे हैं, मैं नहीं समझता कि ऐसी कोई सरकार की नियम होते हैं, या सरकार की योजनाय होती है, और इसमें जो लोग है, मतलब सरकार, ये सवाल नहीं कि, घटना घड़ पर भान पर लिए ना खरीव मेंसे खीजे थी जहां गायों को रखा जा सकता था, और अगर नहीं है, इसमें चमरा गायों के लिए सो गायों के लिए, तो बतायिया इन योजनाय हैं कि या काम होँ ह्य। यार हो गया यार हो गया या नहीं हो गया जो इसे नहीं है खिरार जी जो जी आप उत्तर पूछ रहे हैं प्रसे का कर रहे हैं राजी जी सुन रहे हैं उनी से सीरे उतर ले लेते हैं राजी जी अगर आपने खिरार जी की बात ना सुनी हो तो मैं बता दू अगर सुनी है तो यहाँ पूछना चाहता हूं तृपार्टी जी आपके मात्यम से कि गौठान की परिभासा समस्ते हैं सुनिये तो तृपार्टी जी सुनिये तो सहीं मैं वही जा रहा हूँ जो टीवी चैनल पर बैट कर जितनी बड़ी बड़ी बात भारती जन्ता पार्टी से जुड़े हुए लोग वर्तमान में कर रहे हैं पहले ये ग्रामिन अर्थ ववस्ता के बारे में समझते हैं क्या 15 वर्सों तक तो इन्हें गौधन की चिंदा नहीं नहीं 15 वस्त तक गोठानों के कभी एड़ धाकने नहीं गये आज अगर वर्तमान की सरकार गामिन अर्थ ववस्ता को मजबूत करने का काम कर रही है उन्हें लगता है कि गौधन एक ऐसी योजना लाकर अर्थ ववस्ता को मजबूत किया सकता है गामिन चेत्र के लोगों को कही आर्थी कुष से सुदिड किया जा सकता है तो उस पर ये सवाल उठाने के लावा इसकी परिवासा समझते हैं क्या मैं पहले तो यही पूछना चाथा हूँ रही बात गोठानों की तो गोठान है या नहीं है ये तो हमें पता है लेकिन क्या भारती जनता पार्टी से जुड़े हुए लोग जितने आरो पास सरकार पर लगा रहे हैं क्या उन्होंने कोशिस की जाकर देखने की क्या विवस्ता है क्या विवस्ता नहीं है जो गल्तियां हुई है जो जिए जिखाई पर रही है और आगे भी कारवाई करेगी योजना आप की है इसलिए प्रस्शन आप से किया जा रहा और गाजी शेतरों में अगर गाजी शेतरों के आठिक से त्भूर करे तो तो क्या इसी तरह करेंगे की कमर में सौगाए बंर कर दे सभो कि समय मर जाए देखे क्या होता है त्रिपाटी जी किसी भी योजना को शुरू करने के लिए जो परिसितियां परिद्रिश के बनती हैं उनमें किसी प्रकार कि अगर जो घटनाएं हमने तकटपुर में देखी उस सीधे जोड़कर पूरी घटनाओं को फिलवर नहीं का जा सकता इस बास को आप भी समझते हैं हम भी समझते हैं लेकिन जो गलतियां हुई है उस गलतियों की जाच के आने के बाद ही पूरी चीजें सामने आएगी कि आखिर इसमें है क्या लेकिन भारती जनता पार्टी इसे गौधन योजना से जोड़ती है उसे नरवा गरवा घुरवा बाड़ी स है 36 गड़ के परिपेक्ष में कि जिससे भारती जनता पार्टी का राजनीतिक सुपड़ा साफ होने वाला है क्योंकि आज भी 80 प्रतिशत 36 गड़ में क्रिशी अधारित प्रदेश है गामिर अर्थवेस्ता के अधार पर यहां पर आर्थिक संरचनाएं बनी हुई है तो भ अधारी आपके चैनल पर यह कह सकता हूँ ने उठे लेकिन कहीं का कहीं जोड़ना भी तो यह उचीत नहीं है इस बात को समझना पड़ेगा खेर ये भाद्ती जनता पार्टी का चरित्र है कि जब सर पें रद होता है तो वह गुटनों का इलाज करते हैं तो यह 15 साल में त नियोजनाओं का जो परिजिस्य दिखाई पड़ेगा, उससे ये घबराये हुए हैं, इसलिए ये कहीं का कहीं जोडने का प्रयास करते हैं। नियोजनाओं का जोडने के बात हैं, आपके चैनल में बड़ी गंबीरता और जिम्मेदारी के साथ ये बात कहना चाता हूं, ये केंद्र सरकार की योजनाओं है। नेशनल डेरी डेवलप्मेंट कार्पोरेशन ने गाओं को आर्फ सुरक्षित करके और वहाँ पर गोबर खरीद कर गोबर गैस प्राइबारा और पार सब्सक्राइब करना शुरू किया नहीं पता था कि यह केंडर की योगना है नेशनल डेरी डेवलप्मेंट केंडर में किया है तो योजना केंडर सरकार की है अगर प्राइब योजना से कतरी नहीं क्योंकि योजना है तो आपके पूर्व मुल्ती पीट कर देते हैं कि गोबर बने बद ठति जिगर का जो प्रतीच सिम्में उसको गोबर कर दिया जाए तो बने केंडर की है तो योजना कोई वो ताक पे रख रहे हैं तो योजना कोई पूर्व मुल्ती पावन शीज़ें कि इस योजना को क्यों ने लागूर किया पूछ लिए तेखा जा सकता है और भाजपा सासित कोई राज़े में योजना चल रही है इस परिजिश में गोबर मितुला उसकी से कर रहे है किदार जी राजी जी पूछ रहे हैं कि भाजपा साशिट किस राज़ में यह जना लागू है और रवन सिंग अगर केंडर की है तो रवन सिंगी ने क्यों लागू नहीं किया था यह जी पूछ रहे हैं यह योजना मैं कह रहा हूँ यह योजना छे मेने पहले केंडर सरकार के द्वारा लागू की गई नेशनल डेरी डेलपमेंट कार्पोरेशन आप वेब साइट पर जाकर देख लें और उन्होंने प्रदेशों को एक जगा में इसका मॉडल भी बना कर किया और उसके लिए पै प्रदेश की जंता का जो पैसा इन योजनाओं में लगा हुआ है उस पैसे का हिसाफ का है जोसों गायों को एक कमरे में और उसके पाद दुनिया के चरित्र की बाद इसका जवाब को देगा और अगर गोबर बेश रहे हैं तो गोठानों में जो गाए है उसका गोबर का प कि एक प्राइबेट आदमी के कार गायों की बिमत्रा दुरुद में मौत हुई थी उसी तरह अगर वहां के सर्पन सचिव या किसी बिक्ति ने एक कमरे में उनको फूस दिया कह सकते तो उसके लिए कोई मंत्री या मुख्यमंत्री या कांग्रेस की प्रमक्ता थोड़ी दे अगर यह सरकार की योजना के तहट कोई फेलिवर सामने आता है तो मैं पूछना चाहता हूं कि विपक्ष की पार्टी का सरकार से प्रस्न ना करे हम जाए क्या सर्पंच के पास ब्राइबेट की होगे प्रस्टी को आप दोशी में डाल करके आप इस जो भी बुद्धा है इसके आप पीशा नहीं छुडा सकती ते चर्पंच के उपर फायार कर दिया संटी को बर से फायार कर दिया इस जिम्मेदारी से आप मुक्त नहीं हो सकते तिवारी जी नहीं बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि जार गुद्धा जी इस जिम्मेदारी से हम मुक्त नहीं हो सकते और ना हम इस जिम्मेदारी से मुक्त हो रहे हैं जांच की रिपोर्ट आगाने दीजिए आपको भी दिखेगा कि सरकार क्या होती है कोई भारती जनता पार्टी के कारकरता जिसे ने गौशाला में 400 गायों की हत्या की उसे आप प्राइवेट आदमी की संग्या दे रहे हैं इतना बड़ा लोहे के गेट में कमल फूल का निश है तो जांच की रिपोर्ट आने डीजिए जो भी दूद का दूद है पानी का पानी है साथ के तोर पर दिखाई पड़ेगा योजना हमारी है जिबेडारी हमारी है हम सरकार पर हैं निश्च तोर पर हम जवाब देंगे हम अपनी जिबेडारी से भागने वाले नहीं क्यों कि आप जाए हो सकता हूँ पंजा लग जिया हो ति इसलिए अधिर देखा लेता है कि रुकता जी को बूलिए तर्पाडी जी जी देखा ते जी चले जी कि रहा है कि निश्चित रूट से पार्टी की अपनी बेवस्ता है और चैनल में बोल देना कि आप जाओ और मैं चले जाओ पार्टी की वेवस्ता है पार्टी जो वेवस्ता होगी उसके अनुरूप हरेक कारे करता काम करेगा यह जवाब तैयार रखे और जवाब देही को माने कि अगर सरकार की योजना फैल्वर होती है तो सरकार से ही प्रस्ट पूछा जाएगा और भ जोटी जी आपकी संसे प्रपड़े इस पूरे राजनीच को लेका कि जिनकी जिम्बेदारी होती है उन्हें जवाब देना होता है जी जी तो बहुत अच्छी सरकार ने कारेकम बहुत अच्छा बनाया लेकिन नियत जहां तक है उसका सवाल है तो यह व्यवस्ता का फेलव क्योंकि जिस तरह से वहाँ पर एक पंचाय दोवन के छोटे से कमरे में जहां 10-15 गाये ही आसकती थी हाला कि वो गुठान नहीं ता और नहीं वहाँ पर गायों का रखने की कोई ववस्ता थी तो वहाँ पर ज्यादा गायों को रख दिया गिया गया और तो इस तरकार ने जो रोका छेका योजना की तहत जो हमाई बगिल साब भी बता रहे है कि वसल इस समय तेयार खड़ी है और कोई किसान नहीं चाहता है कि जो अवारा पशू है उनके खेतों को चरकरके उनको नस्ट कर दे तो इसलिए रोका चेका योजना की तहत उनको रोका गया होगा और जो एक भवन में रखा गया लेकि जो विवस्ता की मैं फेलूर की बात कर रहा हूं कि जिनको रखना था उन्होंने यह नहीं देखा कि यह बेजवान जानबर किस तरह से एक छोटे चे कमरे में इतने सारे गायों को रखा जा सकता है उसका परणाम यह सामने निकल कर क्या है चले मुनोगी निस्वत तोर पे आप हमारी सुराज एस्वत की तीम निस्वत खोजी है यह जानने का जिरूर प्रयास करिएगा कि आखिर सरपंच तो कि हाला कि वहां दली आधार पे या कहीं वी सरपंच के चुनाव नहीं होते हैं लेकिन वो किस पाइटी से प्रतिवत है प्रिस पार्टी से जुड़े हैं ये चीज़ अगर आप पता करेंगे तो बहुत सारी चीज़े सामने आ जाएंगे आप अपने मिस्वत पर बिलास तो सम्वादता से ठाकर तो जाकर कि जरूर ये जानने का प्रयास करेंगे तो साइब फुराज एस्वत और बहतर जंता के सामने सारी चीज़े लासकेगा बहुत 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 धन्यवाद किरार जी आपका घर्षाब जी आपका और बनोज जी आपका माशा जोड़ लखी तो छतिगर सरकार द्वारा गौ माताओं समेट मवेशियों को रोका शेका योजना के तहत रोका शेका कर कुठानों में र जा सकता है कि गोठानों में विवस्थाएं हैं और अज़कारी भी लापरवाही बरक्ति में पीछे नहीं है अगर ऐसा नहीं है तो फिर पचास गायों की अकाल मौत नहीं है यह मुद्दी की फिराद में बैठी बीजेपी ने